आज की वीडियो में हम ऐसे सूजी स्नेक्स बनाएंगे जो चाय के साथ सर्फ करने के लिए एकदम पाफेक्ट है और जिनको आप एक महीने तक पिना खराब हुए स्टोर भी कर सकते हैं इन सूजी आटे के स्नेक्स बनाने के लिए ये सारी समगरी इकठी कर लें इन्हें बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बॉल में डाल रहे हैं एक कप के हुँकाटा इसमें डालें आधा कप सूजी आधा चमच लाल मिर्ची पाउडर और तक्रीबन आधा चमच नमक डाल कर अच्छे से मिला दें आटे में तक्रीबन चार चमच तेल डाल कर इसे अच्छे से मसल कर गून लेंगे बिसिकली इस मिक्षर में तेल इतना होना चाहिए कि जब हम इसे इस तरह से हाथ में पकड़ कर दबाएं ये इस तरह आपस में चिपकना चाहिए अगर चार चमच तेल डालने से ये मिक्षर इस तरह ना चिपके तो आप थोड़ा और तेल डाल सकते हैं अब हम इसे पानी के साथ गून लेंगे इसे हमें ना जादा टाइट गूनना है और ना जादा लूज इस तयार मिक्षर को हम फिलहाल के लिए ढखकर अलग रखतेंगे ताकि सूजी मौश्चर अबज़ाब करके फूल जाए अब हम इन सूजी स्नेक्स की स्टफिंग तयार करेंगे जिसके लिए एक गरम फ्राईंग पैन में दो चमच तेल डालें तेल करम होने पर इसमें एक चमच राई डालें जब राई के दाने चटकने लगें तब इसमें डालें 1.5 चमच सौफ अब इसमें 2 सूखी हुई लाल मिर्चों को इस तहा तोड़ कर डालें एक चुथाई कप मूफली के दाने एक तिहाई कप मूफली के दाल आधा कप चना दाल और आट से दस काजू डाल कर इन्हें थोड़ा भुन ले अब इसमें हम सिर्फ दो ही मसाले डालेंगे तीन चुथाई चमच या स्वादनुसार नमक और एक चमच आमचुर पाउडर डाल कर अच्छे से मिला दें इसे हमें मीडियम हीट पर ही भुनना है तकरीबन दो से तीन मिनट भुनने के बाद जब इसमें से बहुत अच्छी खुश्पू आने लगे तब ये भुनकर तयार है इसे हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रखतेंगे ठंडा होने के बाद इसे एक ग्राइंडिंग जार में डाल कर ग्राइंड कर लें इसका बहुत अच्छा पाउडर बनकर तयार है जिससे हम सूजी स्नैक के फिलिंग करेंगे इतने देर में सूजी ने सारा मौश्चर अब्जॉब कर लिया है इसे हम थोड़ा गूंद कर सौफ्ट कर लेंगे इस मिक्षर के इस तरह से छोटे टुकडे काट लें इन टुकडों के इस तरह से हम गोल पेड़े बना कर तयार कर लेंगे अब बेस पर थोड़ा ओयल लगाएं और इन पेड़ों को बेल कर फ्लैट कर लें इनमें हम तकरीबन एक से देर चमच तयार की हुई दाल की स्टफिंग भर लेंगे अब इसे इस तरह हर तरफ से फोल्ड करके सील कर लें इसे हलका दबाकर सील अच्छे से चिपका दे ताकि फ्राइ करते वक्त सील ना खुले सूजी स्नैक्स फ्राइ करने के लिए तयार है इन सूजी स्नैक्स को फ्राइ करने के लिए एक गरम फ्राइंग पैन में थोड़ा रिफाइन डॉल डाले तेल गरम होने पर गैस मीडियम हाई पर सेट करें और इनमें तयार किये हुए सूजी स्नैक्स डाल कर फ्राइ कर ले तेल में डालते वक्त इनकी सील वाली साइड नीचे की और करके डालें ताकि ये फ्राय होकर सील हो जाए और स्टफिंग लीक ना हो कोई भी स्टफिंग जब लंबे टाइम के लिए स्टोर करने के लिए बनाया जाता है तो उसमें तेल का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी होता है इसलिए हम इन्हें fry कर रहे हैं इस snack में सूजी का बहुत important role है क्योंकि सूजी fry करने पर तेल छोड़ देती है जिसके कारण snacks कम oil absorb करते हैं और ये खाने में heavy नहीं लगते इन्हें हम उलट पलट कर हर तरफ से fry कर लेंगे medium high gas पर fry करते हुए जब इनका रंग golden brown से नजर आने लगे तब ये बन कर तयार है इन्हें हम absorbing paper पर निकाल लेंगे ताकि इनका सारा extra oil absorb हो जाए इन मज़ेदार सूजी snacks को tomato ketchup और गर्मा गर्म चाई के साथ सर्फ करें इन सूजी snacks को एक महिने के लिए air tight container में store किया जा सकता है ये खराब नहीं होंगे तो आप भी ये perfect और easy सूजी सेवरी snacks की recipe जरूर ट्राए करें अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे दिया like का बटन दबाएं और मेरे चैनल को subscribe जरूर करें और रोज एक नई recipe वीडियो देखने के लिए साथ दिये bell icon को भी जरूर दबाएं ताकि आप मेरी हर नई वीडियो जरूर देख पाएं धन्यवाद